इने टाप जाना है वाह बाहिरा वेरी गोड वाह बाहिरा यह जी बाहिरा उन्निस महिने की ठीक है 60 प्लास हाइट है और बस इसकी वाइट वेट कर रहे है कब यह गोड़ी दो दांत हो क्योंकि हमें पूरी उमीर जो इसका बच्चा आएगा गर्दन उसका पिठा पुड़ा और आने वाले डेड़ महिने में आप इसकी हैल्थ देखके खुद कहेंगे कि हाँ भाई वाके क्या किया है फिर वो जरुड़ाती नहीं होती स्ट्रीर्ट की यह गलत फेहमी होती है कि स्ट्रीर दिये और वह चल्ड़ा बाईरा वह उसके जी एड़ दिये और वह ऐसे हो गई वह ऐसे हो गई ना यह बिलकुल गलत है घुड़े में तो खुद के हार्मों जितने हैं कि वह खुदी उसको पचाले जब वो सही डाइट खाती है न और खुदी उसको पचाले तो यह सबसे बड़ी बात है ठीक है न अब यह पूरी जान में घोड़ी पूरा यह हमारा भी पैड़क थोड़ा सही नहीं बना वैसे परमात्मा ने चाहा और आप लोगों की भाईयों की दुआ रही न जी तो बड़ी जल्दी एक खुली डुली जगा में बना रहे हैं यह लॉकडाउन की वज़ा से जैसे सबका काम चौपट हुआ वैसे हमारा भी हुआ ठीक है न और भगवान ने चाहा तो यह बिलकुल आपको दिखाएंगे जादा से जादा चार पांच महीने में एक खुली पैडाक और हमारा सारा फार्मक केरेंव हम तो अश्वशाल ही कएंगे और हम भई अपने भयार्म को फार्म नहीं यह 500 स्कूर्फेट में आं तो इसको हमाप प्लाठ ही कहते हैं और alarm के हरेते हैं कि कि कैसे भाश बेटए आर यह बासमेरा बेटा और एक और बात मुझे लाते भी मारी है ठीक है और भी मेरे साथ छेड़ खानीया की है पर तो भी तो भी भाई जी जितना करूं मैं तो यह मेरे साथ काफी हडंब थक बफ्दार रहती है आजय कोड़ जाती है बहुत ज्यादा ये बो है कわかते हैं इसको अग्रेसिव तो si ने कसान सब्सक्राइब किना आएब करके न Six दर्माइब कतैं उसकने उसक्राविब कि दो लए आपानध़ गथाप का पցछा चोकलेड लेले आज़ा अरह बैद बाहरा बैटे की का रहीं है फिर मैं उद्दर आऊंगा तुई थोटा पजेंों मैंनू पता फिर आफ गाफ़ एस यuh लञेंग इस ब Beh fi छवाएंगी जड़ा और और अज़ को चिसर करना आफ़ आजा मैंनू करलेंद दे बीटे आजा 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 विरा बेट आजा बाहरा आजा देरी इनी तरीह कितीघ की भी श्रीफ है क्योंकि ये रेको नहीं रर्ची इसकी सेट करने वाली है, उदर ये देखो ये उदर जारी है न ये जंप करने के लिए जा कर दीएbaar अब थोड़ा उचा कर दिया मैंने हाँ अब जंप नहीं कर पाई नहीं तो आपको एड़िट करके दिखाऊंगा वाई इसकी जंप कैसे करती है जंप और इसके लिए ये इतने से बास कुछ नहीं है बस इसको गैप चाहिए भागने के लिए और एक और बात जितनी ये घोड जी जितना इसका पेट बड़ा है इसकी लेंद अच्छी है ठीक है ना तुनी इसकी संदर था इसकी सबसे ज्यादा जो संदर point है वो है इसकी गर्दन में इसकी गर्दन एक बहुत अच्छा breeding के लिए जैसे कई वार गोडे की गर्दन छोटी होती है ना पर गोड़ा तो 65-66 का होता है 67 कई वार गर्दन छोटी रह जाती है और उसकी breeding ऐसी गोड़ी के साथ की जाए तो ऐसा result आएगा दोनों की गर्दन म नोके की मज़ा आ जाएगा जी ठीक है ना भाईयो दोनों की गर्दने आन बढ़िया तरीके से क्योंकि इसका भी अपनी माँ का गुना आ जाएगा आ जा बेटा आ जा बाहरा नो अब चाहती तो मेरे चार बात ये पिछली लाते मार देती है यहां से कूद जाती है जो ये व अभी मैंने ढिला ये गर जाएगा बाहरा देखो अभी भी मेरे लात मार सकती थी अगर मारना चाहती पर नहीं यह ऐसी घूड़ी नहीं है ठीक है ना जी तो अगर कोई बायर बाई जी इसे लेना चाहे ठीक है क्योंकि वैसे तो हमारा इराद है कि इसकी वैसे एक बच्च है नहीं लिया तो हम मुरक ही होंगे ठीक है ना यह देखने हैं जब पूरी मस्ती में भागती है अभी थोड़ी पैडक छोटी होने की वज़ा से ऐसे हैं ठीक है तो ऐसी बच्ची का हम चाहते हैं बच्चा लेना पर तो भी अगर कोई सीरियस बायर हो क्योंकि अगर सोचे कि यह थोड़ा सस्ते रेट में मिल जाएगी या ऐसे हो जाएगा या वैसे हो जाएगा तो यह नहीं होने का है क्योंकि इसका रेट थोड़ा अच्छा है क्योंकि अभी यह कम से कम 62 या 62 से पार भी जा सकती है अपनी सही उमर में ठीक है ना आपको अभी यह दो महीने में जब आप इसकी हैल देखेंगे आप इसको देखके कहेंगे भाई यह 62 है कम से कम या 62 प्लस ठीक है भाई ओ यहीं पर वीडियो खत्म करता हूँ और मेरे भाई किसी का भी कोई सवाल होता है ना बेटे आजा यही एही करना से इदर आ इदर बाहरा कमाउन बेटे आजा आजा म भी कोई यह नहीं कि खराबी करती है सीधा अपनी पैडक में जाएगी ठीक है ना सो थैंक्यू एवर्वर्वन क्योंकि मैंने अब इसे बाढ़ना है उमीद करता हूं आपको पसंद आई होगी ठीक है जी थैंक्स